नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand में नियोजन नीति के विरोध में 10 और 11 जून को Jharkhand बंद। Jharkhand की Hemant सोरेन सरकार द्वारा लाई गई नई नियोजन नीति के विरोध में 10 और 11 जून को बंद का आह्वान किया गया है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने साथ ही विधानसभा घेराव, मुख्यमंत्री आवास घेराव और पुतला सहित कई अन्य माध्यमों से विरोध दर्ज कराने का ऐलान किया है। गौरतलब है कि इससे पहले भी छात्रों ने विभिन्न माध्यमों से नियोजन नीति को लेकर अपना विरोध दर्ज कराया। गौरतलब है कि बजट सत्र के दौरान विधानसभा का घेराव किया गया था। इसके बाद मुख्यमंत्री आवास घेराव का कार्यक्रम भी आयोजित किया गया था। छात्र नियोजन नीति वापस लेकर खतियान आधारित नीति बनाने की मांग कर रहे हैं। इधर जेएसएसयू द्वारा बुलाए गए बंद को लेकर राज्य भर में सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने पर चर्चा शुरू हो गई है। दूसरी ओर संगठन ने Jharkhand बंद को सफल बनाने के उद्देश्य से विभिन्न जिलों में प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है। बता दें कि हाल ही में संगठन के सदस्यों ने अलग अलग विधानसभा और लोकसभा क्षेत्र में जाकर सांसदों और विधायकों का समर्थन भी मांगा था। कई जनप्रतिनिधियों ने युवाओं के आंदोलन को समर्थन भी दिया है। वहीं हस्ताक्षर अभियान के दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ छात्रों की नोकाझोंकी का एक वीडियो भी सामने आया था। Jharkhand में 18 जून से मानसून करेगा प्रवेश। राज्यवासियों को मानसून की फुहारों के लिए अभी 18 से 20 जून तक का इंतजार करना होगा। राहत भरी सूचना यह है कि एक हफ्ते की देरी से ही सही मानसून केरल में प्रवेश कर गया है। केरल, दक्षिण तमिलनाडु, कोमोरिन क्षेत्र के शेष हिस्सों, मन्नार की खाड़ी और दक्षिण पश्चिम, मध्य एवं उत्तर पूर्व बंगाल की खाड़ी के कुछ हिस्सों की ओर मानसून बढ़ रहा है। मौजूदा स्थिति को देखते हुए Jharkhand में मानसून के 18 से 20 जून तक पहुंचने का अनुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi की माने तो भले ही केरल में मानसून एक सप्ताह की देरी से पहुंचा हो, लेकिन आगे के राज्यों में यह समय पर ही पहुंच सकता है। इससे पूर्व मानसून के बिहार, Jharkhand, उत्तर उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के दक्षिण इलाकों में 10 जून तक पहुंचने का अनुमान जताया गया था। शिबू सोरेन की अध्यक्षता में पचहत्तर प्रतिशत नौकरी स्थानीय की मांग। Jharkhand कोलियरी मजदूर यूनियन एवं Jharkhand श्रमिक संघ के केंद्रीय कार्य समिति की संयुक्त बैठक केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन की अध्यक्षता में Ranchi के मोराबादी स्थित राजकीय अतिथिशाला के सभागार में हुई। इस बैठक में यूनियन के संगठनात्मक बिंदुओं, मजदूर एवं विस्थापितों के ज्वलंत समस्याओं, यूनियन के सदस्यता अभियान एवं संगठन की मजबूती पर विचार करते हुए Jharkhand की विभिन्न कंपनियों जैसे CCL, BCCL, ECL, DVC, Bokaro steel, Tata steel, Electro steel, SEC, Tata Motors एवं निजी प्रतिष्ठानों के साथ साथ बंगाल के ईसीएल क्षेत्रों में संगठन विस्तार करने का निर्णय लिया गया। वहीं मजदूर एवं विस्थापितों की ज्वलंत समस्याओं व Hemant सरकार द्वारा निजी कंपनियों में विस्थापितों एवं स्थानीय को पचहत्तर प्रतिशत नियोजन की घोषणा के क्रियान्वयन को लेकर सभी कंपनी के क्षेत्रों में चरणबद्ध आंदोलन करने का निर्णय लिया गया है।
9 जून को हावड़ा भुवनेश्वर समेत 26 ट्रेनें रद्द। उड़ीसा के बालासोर जिले स्थित बहानगा बाजार स्टेशन पर ट्रैक मेंटेनेंस कार्य को देखते हुए रेलवे ने 9 जून को हावड़ा भुवनेश्वर जनशताब्दी एक्सप्रेस समेत 26 ट्रेनों को रद्द करने की घोषणा की है। वहीं कई ट्रेन शॉर्ट टर्मिनेट किया गया है। बता दें कि खड़गपुर मंडल के खड़गपुर भद्रक सेक्शन के बहानगा बाजार स्टेशन पर ट्रैक मेंटेनेंस कार्य के कारण इन ट्रेनों को रद्द किया गया है। पलामू पहुँचे राज्यपाल का जनता के साथ संवाद। पलामू दौरे पर पहली बार पहुँचे राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने लहलहे पंचायत भवन में गुरुवार को ग्रामीणों के साथ संवाद किया। उन्होंने जनता से सीधा संवाद में समस्या की जानकारी ली। उन्होंने कहा है कि जनता की मूल समस्या को राज्य सरकार स्तर के मामले को रखा जाए, संबंधित विभाग के पदाधिकारियों से बात कर समाधान निकाला जाए। उन्होंने कहा है कि संसद में किसानों के मुआवजे से संबंधित बिल लाया गया था, लेकिन कुछ लोगों के विरोध के कारण वापस करना पड़ा, जिससे किसानों को नुकसान हो रहा है। सही मुआवजा किसानों को नहीं मिल पा रहा है। जमीन मुआवजा मामले में कहा है कि नेता को भावनाओं के साथ खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। किसी भी प्रस्ताव का विरोध और सपोर्ट मेरिट के आधार पर करना चाहिए। Jharkhand में सीडीपीओ के चौंसठ पदों पर नियुक्ति शुरू। Jharkhand सरकार के विभिन्न विभागों की अनुशंसा पर Jharkhand लोक सेवा आयोग तथा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा लगातार बहाली निकाली जा रही है। इसी क्रम में Jharkhand लोक सेवा आयोग ने महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग की अनुशंसा पर बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों के चौंसठ पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। इन पदों पर नियुक्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन 27 जून से भरे जाएँगे। वहीं ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 26 जुलाई निर्धारित की गई। बता दें, कुल पदों में 50 प्रतिशत पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं। नियुक्ति के लिए आवश्यक योग्यता स्नातक निर्धारित की गई है। Ranchi में बढ़ते क्राइम पर एसएसपी सख्त। Ranchi में लगातार हो रहे झपटमारी और चोरी पर एसएसपी ने थानेदारों की जमकर क्लास लगाई है। इसके साथ ही उन्होंने सुबह में गश्त करने सहित छिनतई वाले इलाकों की पहचान करने का निर्देश दिए हैं। एसएसपी ने चेतावनी दी है कि अगर थानेदार क्राइम कंट्रोल करने में नाकाम रहते हैं तो कार्रवाई के लिए तैयार रहें। बता दें, राजधानी Ranchi में आए दिन हो रही चोरी, छिनतई और लूट की घटनाओं को लेकर एसएसपी ने गुरुवार को Ranchi के सभी थानेदारों की जमकर क्लास लगाई है। गुरुवार को क्राइम मीटिंग के दौरान Ranchi के सीनियर एसपी किशोर कौशल ने शहर और ग्रामीण क्षेत्र के सभी थानेदारों को स्पष्ट कर दिया है कि वह अपने अपने क्षेत्रों में हर हाल में अपराध की घटनाओं को रोके, खासकर संपत्ति मूलक अपराध हर हाल में रुके, नहीं तो थानेदार कार्रवाई के लिए तैयार रहे।
पटना में 23 जून को होने वाली बैठक से निकलेगा 2024 का फार्मूला। 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए राष्ट्रीय राजनीति में विपक्ष की गोलबंदी शुरू हो गई है। बिहार में ही विपक्षी दल बैठक करेंगे, इस पर मुहर लग गई है। 23 जून की तारीख चर्चा में है। तैयारी इस बात की भी है कि 23 को इतनी बड़ी तैयारी कर ली जाए कि 24 के फैसले की गोलबंदी हो जाए। 23 जून की बैठक के लिए जो तैयारी होनी है उसमें राजनेताओं के आने और उनकी सहमति की बात शुरू हो गई है। इसमें Jharkhand की भूमिका भी काफ़ी अहम मानी जा रही है। बता दें, बिहार में 23 जून को होने वाली बैठक के लिए जो मुद्दे सामने जाएंगे, इनमें Jharkhand की भूमिका और भागीदारी पर जो सवाल खड़े हुए हैं उसे लेकर के Jharkhand की सियासत अपने तरीके से नई चाल चल रही है। राष्ट्रीय स्तर के किस मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा, समन्वय की कौन सी बात रखी जाएगी, समन्वय का समीकरण किस तरह का होगा, यह सब कुछ 23 जून को तय होगा। कब खुलेगा लिफाफे का राज, राज्यपाल बोले सही समय पर लूंगा फैसला। जब Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस थे उस वक्त ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले ने काफ़ी राजनीति तूल पकड़ा था। इसमें राज्यपाल की भूमिका इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि चुनाव आयोग ने इस मामले में बंद लिफाफे में मंतव्य राज्यपाल को भेजा था, लेकिन रमेश बैस बिना लिफाफा खोले ही महाराष्ट्र चले आए। बता दें, अब यह लिफाफा राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के पास है। ऐसे में सवाल लाजमी है कि वे इस पर कब फैसला लेंगे। एक साथ जन्मी पांच बच्चियों में चार की मौत। राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान रिम्स में पांच बच्चियों के एक साथ जन्म लेने के मामले ने लोगों को कौतूहल में डाल दिया था। हालांकि समय से पूर्व जन्म लेने वाली इन बच्चियों में से चार की मौत हो गई, जबकि एक बच्ची जीवित है जिसका इलाज रिम्स में किया जा रहा था, लेकिन इलाज में लापरवाही का आरोप लगाकर एकमात्र जीवित बच्ची के पिता ने उसे रानी चिल्ड्रन हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया है। बता दें, बच्ची के पिता प्रकाश कुमार गुप्ता ने आरोप लगाया है कि रिम्स के नियोनेट्रोलॉजी विभाग के आईसीयू में उनकी बच्ची के पूरे शरीर पर चिट्टी लगी हुई थी। बुधवार की रात को जब बच्ची की मां उसे दूध पिलाने गई तो देखा कि बच्ची जोर जोर से रो रही है और उसके पूरे शरीर पर चींटियां हैं और उसे काट रही है। धन्यवाद।